C plus plus early nineteen eighties में बनाई गई Programming लैंग्वेज है, जो कि ब्यार्ने स्ट्रॉस्ट्रुप ने A T and T Bell's lab में बनाई थी। C plus plus language OOPS concept को फॉलो करती है। ये compiler based language है, जिसका कोड एक ही बार में मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाता है। इसमें प्रोग्राम हमेशा main function से एग्जीक्यूट होना स्टार्ट होता है और एंड भी उसी के साथ होता है। इसकी स्टैंडर्ड Header files या लाइब्रेरी है iostream.h, जिसमें सी इन और सी आउट फंक्शन होते हैं जो यूज़र से इनपुट लेने और आउटपुट दिखाने के काम आते हैं। फिर आती है conio.h header file, जिसमें क्लियर स्क्रीन फंक्शन स्क्रीन को क्लियर करने के काम आता है और get C H function output screen को होल्ड करने के। इसके अलावा और भी Header files होती हैं। फिर आते हैं C++ के data types. Data types use होते हैं Variables क्रिएट करने के लिए। उनका डेटा टाइप होता है int इंटीजर वैल्यूज़ के लिए, char कैरेक्टर वैल्यूज़ के लिए, strings होल्ड करने के लिए, float फ्रैक्शनल नंबर्स को होल्ड करने के लिए, double जो कि float का दुगना होता है साइज़ में। फिर आता है void एम्प्टी सेट के लिए, जहाँ पे कोई वैल्यू रिटर्न नहीं होती। फिर आती हैं conditional statements. If else, if rain हो रही है तो हम अम्ब्रेला लेके जाएंगे, एल्स नहीं लेके जाएंगे। If else if, if rain हो रही है तो हम रेन कोट पहनेंगे, एल्स if इसमें हम वापस कंडीशन दे सकते हैं, अगर बर्फ़ गिर रही है तो हम स्वेटर पहन के जाएंगे, एल्स अगर दोनों ही नहीं हो रहा तो हम कुछ नहीं लेके जाएंगे। फिर आता है switch. Switch में जैसे हमने रेन पास कर दिया तो अगर रेन वन के इक्वल होगी यानी कि बारिश हो रही है तो हम अम्ब्रेला लेके जाएंगे, नहीं तो डिफ़ॉल्ट कंडीशन हम अम्ब्रेला क्यों लेके जाएंगे अगर रेन नहीं हो रही तो। फिर आते हैं Loops, जो कि रिपीटिंग कोड होते हैं। ये तब तक रिपीट होते हैं जब तक दी गई कंडीशन सेटिस्फाई हो रही होती है। for loop जो कि बहुत ही आसान है, इसमें इनिशियलाइजेशन होता है वेरिएबल का, फिर आती है कंडीशन, फिर होती है वैल्यू अपग्रेड। तो ये इसका सिंटैक्स है। फॉर हमने यहाँ पे काउंट वेरिएबल ले लिया है जिसको हमने ज़ीरो से इनिशियलाइज कर दिया है। उसके बाद आता है हमने उसको कंडीशन में डाल दिया कि वो जब तक लेस देन टेन है तब तक चलेगा, यानी कि दस बार चलेगा ये लूप, और हर बार इसकी वैल्यू प्लस होती जाएगी ये हर बार चलने के बाद। यहाँ पे हम दस बार पेबल फेंकेंगे जब तक काउंट ज़ीरो से लेकर नाइन तक। फिर आता है while loop, जो कि एंट्री कंट्रोल लूप है, जहाँ पे कंडीशन शुरू में चेक होती है। वाइल टाइम अगर ज़्यादा हो गया सात ए एम से तो हम सो नहीं सकते। Do while loop exit control loop होता है, जहाँ पर कंडीशन आखिरी में चेक होती है, यानी कि ये लूप भले कंडीशन फॉल्स हो पर एक बार तो चलेगा ही। अगर टीथ डर्टी नहीं है फिर भी आपको रोज़ एक बार ब्रश तो करना पड़ेगा, क्योंकि वाइल तो कंडीशन बाद में चेक करेगा। फिर आते हैं फंक्शन। एक ग्रुप ऑफ कोड होता है जिसे एक नाम दिया गया हो और इसको हम अपने कोड के किसी भी पार्ट में कॉल कर सकते हैं। फिर आते हैं एरे। एक ग्रुप होता है एक जैसे Variables का जिनका डेटा टाइप सेम होता है, जो एक ही नेम से जाने जाते हैं और मेमोरी में एक साथ स्टोर होते हैं, जैसे कि int A R square brackets में फाइव। strings के लिए भी हम ऐसा ही करते हैं, कैरेक्टर्स को एरे बना देते हैं।
फिर आती है क्लास, एक कलेक्शन है Variables का और उससे रिलेटेड Functions का। क्लास को हम एक नए डेटा टाइप की तरह यूज़ कर सकते हैं उसके ऑब्जेक्ट बनाकर। स्टैक एक डेटा स्ट्रक्चर है जो last in first out LIFO scheme को फॉलो करता है। क्यू एक और डेटा स्ट्रक्चर है जो first in first out FIFO scheme को फॉलो करता है। ये सारी चीज़ें डिटेल में जानने के लिए सब्सक्राइब कर लो Programming Guru चैनल को और C++ की प्लेलिस्ट देख लो। Thanks for watching.